वन विभाग ने खूंखार तेंदुए को पकड़ने की पूरी तैयारी कर ली है। शुक्रवार को दो मजदूरों पर हमला कर उन्हें घायल करने वाले इस हिंसक वन्यजीव की पहचान के लिए आबादी, खेत तथा कच्चे रास्तों पर उसके पग मार्ग की तलाश की जा रही है। वहीं ड्रोन कैमरा की सहायता से तेंदुए की लोकेशन का पता लगाया जा रहा है। अकोला शहर के समीप पातुर रोड पर मीनू ग्लास फैक्ट्री के सामने कल तेंदुए ने अचानक हमला कर दो लोगों को घायल कर दिया था। वहीं शनिवार को सुबह गंगानगर परिसर में नागरिकों को तेंदुआ दिखाई दिया था, जबकि रात के समय नए किराना मार्केट परिसर में इस तेंदुए ने कुछ आवारा श्वानों को अपना शिकार बनाया था, जिसकी जानकारी नागरिकों ने वन विभाग को दी थी, जिसके चलते देर रात तक इस परिसर में तेंदुए की खोज की गई, लेकिन तेंदुआ दिखाई नहीं दिया। उपवन संरक्षक कुमार स्वामी के मार्गदर्शन में रविवार सुबह बुल्ढाना से रैपिड रेस्क्यू यूनिट को बुलाया गया और तेंदुआ खोज अभियान चलाया गया। सुबह से ही तेंदुए की तलाश शुरू कर दी गई थी। इस बार तेंदुए को बेहोश करने के लिए ट्रैकुलाइज गन के साथ रैपिड रेस्क्यू यूनिट के शूटर मौजूद थे। आज सुबह से ही अकोला वन विभाग के रैपिड रेस्क्यू यूनिट के अधिकारी और कर्मचारी सर्च ऑपरेशन चला रहे थे। पातू रोड पर स्थित मीनू ग्लास गोदाम, गंगानगर, सालासर मंदिर परिसर, लोनी और बारलिंगा परिसर की खेतियां तथा झाड़ियों में तलाशी अभियान दोपहर तक जारी रहा, लेकिन तेंदुआ कहीं नहीं मिला। हिंसक तेंदुए की पहचान के लिए खेत तथा कच्चे रास्तों पर उसके पग मार्ग की तलाश की जा रही है। वहीं ड्रोन कैमरा की सहायता से तेंदुए की लोकेशन का पता लगाया जा रहा है। सहायक वन संरक्षक सुरेश वडोड़े ने RRC NEWS को बताया कि तलाशी अभियान में वन विभाग की टीम दिन भर जुटी रहेगी। जल्द यह तेंदुआ पकड़ा जाएगा, ऐसी उम्मीद उन्होंने जताई।
परवा दिवसपासून अ, अकोल्याच्या आउटस्कटमध्ये बिबट असल्याची बातमी होती आणि कालही अ, लोणी या भागामध्ये बा बिबट आहे अशी म्हणून रात्री माहिती मिळाली होती. तर या एरियामध्ये आम्ही पूर्ण सर्च ऑपरेशन राबवत आहे आणि नागरिकांना सतर्कतेचा इशारा दिलेला आहे. पुढील सर्च चालू आहे. जर कधी बिबट तसा आढळला तर ते नियमानुसार जी काही कारवाई करायची ते आम्ही करू.
आज सर्च ऑपरेशन कसं म्हणजे ड्रोन वगैरे वापरलं काय?
हां, या भागामध्ये जिथंही कुठं फॉरेस्टसारखा दिसणारा एरिया आहे त्या त्या भागामध्ये जिथं माणूस समजा जाऊ नाही शकत तिथं आम्ही ड्रोन वगैरे उडून हे करत आहे. आजूबाजूच्या गावातील लोकांना माहिती देत आहे आणि ज्या भागामध्ये सर्च करणं शक्य आहे तिथं पूर्ण वन कर्मचारी जे आहेत ते सर्च करत आहेत.
नागरिकांना काय आवाहन करत ग्रा ग्रामीण?
एक तर लहान मुलांना किंवा स्वतः तेही जंगलासारखा जो एरिया आहे त्या एरियामध्ये शक्यतोवर अवॉइड करा किंवा जातही असतील शेतीच्या कामासाठी म्हणून जात असतील तर थोडं बिबटाचा वावर असल्यामुळे त्या अनुषंगाने जे बी काही काळजी घ्यायची ती आवश्यक काळजी घ्या. म्हातारे माणसं किंवा लहान मुलं जे आहेत यांनी रात्रीच्या वेळी किंवा सकाळी खूप पहाटे अ, असं बाहेर पडू नये. थोडी काळजी घेऊनच त्यांनी अ, बाहेर पडावं.